अधिक बोलने वाला कछुआ। कोष्ठक में अधिक बोलना नहीं चाहिए। कोष्ठक समाप्त। एक तालाब में एक कछुआ रहता था। कछुए को बात करने का रोग था। वो जब तक किसी से बात नहीं कर लेता था, उसके मन को शांति नहीं मिलती थी। वो जब बात करने लगता तो करता ही जाता था। ये सोचता नहीं था कि उसकी बात सुनने वाले को अच्छी लग रही है या नहीं। तालाब के किनारे दो बगुले भी रहा करते थे। कछुए ने बगुलों से मित्रता कर ली थी। वो प्रतिदिन बगुलों से देर तक बात किया करता था। बात करने में वो दून की हाँका करता था। बगुले कछुए से बात तो करते थे, पर कभी-कभी उसकी बातों से ऊब भी जाते थे, क्योंकि वो दून की हाँकने में बड़ा तेज था। बगुले कुछ कहते तो नहीं थे, पर अपने मन में वे ये अवश्य समझते थे कि कछुए को बात करने का रोग है। संयोग की बात, पानी न बरसने के कारण जोरों का अकाल पड़ा। तालाब का पानी सूख गया, पेड़ पौधे भी सूख गए, खेल खलिहान भी बर्बाद हो गए, चारों ओर हाय हाय होने लगी। तालाब का पानी सूख जाने के कारण बगुलों का जीवन संकट में पड़ गया। उन्होंने उस तालाब को छोड़कर दूसरी जगह जाने का निश्चय किया। तालाब का पानी सूख जाने के कारण कछुआ भी संकट में पड़ गया था, पर उसमें बगुलों की तरह उड़ने की शक्ति तो थी नहीं, फिर भी वो किसी दूसरी जगह जाने को विवश था। पृष्ठ आठ। बगुले जब दूसरी जगह जाने लगे तो वे विदा मांगने के लिए कछुए के पास गए। कछुआ बगुलों की बात सुनकर बड़ा दुखी हुआ। रुआंसा होकर बोला, तुम दोनों तो जा रहे हो, मुझे यहाँ किसके सहारे छोड़े जा रहे हो? बगुलों ने उत्तर दिया, क्या किया जाए भाई, तालाब का पानी सूख गया है, यहाँ अब निर्वाह होना कठिन है, हमें भी तुम्हें छोड़ते हुए दुख हो रहा है, पर विवशता है। कछुआ बोला, हाँ, बात तो ठीक कह रहे हो, पर क्या तुम दोनों मुझे भी अपने साथ नहीं ले जा सकते? बगुलों ने उत्तर दिया, तुम हमारे साथ कैसे चल सकते हो? हमारी तरह तुम उड़ तो सकते नहीं। कछुए ने सोचते हुए कहा, हाँ, तुम्हारी तरह उड़ तो नहीं सकता, पर एक उपाय है। यदि तुम दोनों चाहो तो एक उपाय के द्वारा मुझे अपने साथ ले चल सकते हो। बगुलों ने पूछा, सुने तो वो कौन सा उपाय है? कछुए ने कहा, कहीं से ढूंढकर एक लंबी पतली सी लकड़ी ले आओ। तुम दोनों अपने अपने मुख से एक एक किनारे को पकड़ लो। मैं लकड़ी को बीच में मुख से पकड़कर लटक जाऊँगा। इस तरह तुम दोनों मुझे अपने साथ ले चल सकते हो।
बगुलों ने कहा, उपाय तो अच्छा है, पर कठिनाई तो ये है कि तुम्हें बोलने का रोग है। यदि उड़ते समय तुम्हें बात करने की धुन सवार हो गई तो हमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा, पर तुम्हें व्यर्थ में अपनी जान गंवानी पड़ेगी। कछुआ बोल उठा, वाह, तुम दोनों क्या कह रहे हो? मैं ऐसी मूर्खता क्यों करूँगा? क्या मुझे अपने प्राणों का मोह नहीं? पृष्ठ नौ। फिर तो बगुलों ने कछुए की बात मान ली। बगुले ढूंढकर एक लंबी सी पतली लकड़ी ले आए। दोनों बगुलों ने एक एक किनारे को मुख से पकड़ लिया। कछुआ बीच से मुख से लकड़ी को कस कर पकड़कर लटक गया। बगुले मुख में लकड़ी को पकड़े हुए सावधानी से उड़ चले। बगुले जब उड़ते हुए नगर के ऊपर से आगे बढ़ने लगे तो नगर के लोगों की दृष्टि उन पर पड़ी। उन्होंने आज तक ऐसा दृश्य कभी नहीं देखा था। बगुले लकड़ी के एक-एक किनारे को पकड़कर उड़े जा रहे थे। कछुआ बीच से लकड़ी को मुख से पकड़े हुए लटका हुआ था। लोग तालियाँ बजा बजा कर हंसने लगे, ज़ोर ज़ोर से कहने लगे, देखो कैसा अद्भुत दृश्य है, दो बगुले कछुए को लेकर उड़े जा रहे हैं। लोगों के हंसने की आवाज़ बगुलों और कछुए के कानों में भी पड़ी। बगुले तो चुप रहे, पर कछुए को तो बात करने का रोग था। लोगों की हँसी सुनते ही उसका रोग उमड़ आया। कछुए के मन में लोगों को डांटने की बात पैदा हो गई, पर ज्यों ही कछुए ने मुँह खोला, लकड़ी उसके मुख से छूट गई और वो नीचे गिरकर मर गया। कछुए के मरने पर बगुलों को बड़ा दुख हुआ। वे आपस में एक दूसरे से कहने लगे, अगर कछुए में अधिक बात करने का रोग न होता तो उस बेचारे की जान इस तरह न जाती। पृष्ठ दस।